Hello friends, welcome to English Literature Guide. आज मैं एक्सप्लेन करूंगी एग्ज़ाम के लिहाज से एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट raja rao का लिखा novel kanthapura, लेकिन उससे पहले हम जानेंगे इस नॉवल के राइटर के बारे में। Raja Rao belongs to an ancient Brahmin family of Mysore, now part of the Karnataka state, but schooling हुई हैदराबाद में। यहीं पर raja rao ने दो और लैंग्वेजेस सीखी, Telugu and Urdu. He was the only Hindu student in the Muslim public school of Hyderabad, जहां वो सिर्फ ब्रिटिश टीचर्स से ही इम्प्रेस हुए एंड यहीं से Raja Rao came under the influence of the West. बाद में higher education Aligarh Muslim University से ली, जहां उनके टीचर थे Eric Dickinson, a poet and painter. Dickinson ने राव को यूरोपियन आर्ट एंड फिलोसफी से इंट्रोड्यूस करवाया। After graduating with English and history, Raja Rao went in 1929 to study at Montpellier, France. इसी दौरान ही married a French school teacher. इनका काफ़ी सिग्निफिकेंट रोल रहा raja rao को एज अ राइटर डेवलप करने में। इन्होंने ही raja rao को एडवाइस दिया कि उन्हें अपनी मदर टंग में लिखी राइटिंग्स को एक्सप्लोर करना चाहिए खुद की राइटिंग इंस्पिरेशन के लिए। raja rao ने ऐसा ही किया, कुछ पोएम्स एंड शॉर्ट स्टोरीज लिखी, बट पॉपुलैरिटी उन्हें मिली उनके लिखे फर्स्ट novel kanthapura से, which is about the Gandhian Satyagraha movement in a South Indian village. इसके बाद भी इन्होंने काफ़ी काम किया, लेकिन इनके सबसे पॉपुलर वर्क्स में kanthapura published in 1938 and the Serpent and the Rope written in 1960 ही है। अब चलते हैं नॉवल के प्लॉट की तरफ। नॉवल की स्टार्टिंग में हम जानते हैं kanthapura विलेज के बारे में। Kanthapura is a small village in the district of Kara in Mysore, which is now part of Karnataka. इस विलेज के एक तरफ तो मालाबार कोस्ट है which is facing Arabian Sea, दूसरी तरफ रिवर हिमावती है। Cardamom, coffee and rice are the chief crops of the region and there are forests of teak and jack of sandal and of sal. Almost पूरी रात ही कार्ट्स के आने जाने की आवाज़ सुनाई देती रहती है। ये कार्ट्स विलेज के प्रोड्यूस को सी शोर तक ले जाती हैं, जहाँ से शिपिंग के थ्रू इसे रेड मैन की कंट्री मीन्स इंग्लैंड पहुँचाया जाता है। सबसे पहले हम इंट्रोड्यूस होते हैं इस kanthapura नॉवल की नैरेटर अचक्का से। अचक्का एक old upper caste Brahmin woman है। अचक्का से ही हम kanthapura के बारे में जानते हैं। अचक्का नॉवल की स्टार्टिंग में बताती हैं कि kanthapura विलेज में 100 के अराउंड विलेजेस हैं। It is divided into a number of quarters. First is the Brahmin quarter. Village के इस पार्ट में कुछ बिग हाउसेस हैं like post master Surya Narayana and patwari Nanjundiah. इनमें भी सबसे बड़ा घर है रंगम्मा का, जो अपनी sister in law waterfall Venkamma के साथ रहती है। अचक्का ने वेंकम्मा के नाम के आगे वाटरफॉल इसलिए लगाया कि जैसे पानी बहता है बिना थके, एग्जैक्ट उसी तरह वेंकम्मा की ज़बान भी चलती ही रहती है बिना थके बिना रुके। Rangamma educated and intelligent woman है। वेंकम्मा को रंगम्मा से बहुत जेलसी होती है क्योंकि विलेज में सभी उसकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं।
वेंकम्मा की जेलेसी का रीज़न ये भी है कि रंगम्मा की नीज़ रत्ना उसी के साथ रहती है। रत्ना भी रंगम्मा के जैसी ही है, पढ़ी लिखी समझदार। रत्ना चाइल्ड विडो है, मगर वो उस तरह बिल्कुल भी नहीं रहती। इसी वजह से वेंकम्मा उसे टॉन्ट करती रहती है, मगर रत्ना उसकी ज़रा भी परवाह नहीं करती। क्वार्टर के बाकी लोगों में एक यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट है जिसका नाम वासुदेव है, who called himself a Gandhi man and had taken to dhoti and khadi. There is also corner house Murthy, जो एक बहुत ही सीधा साधा सा लड़का है। मूर्ति अपनी मदर के साथ रहता है जिसका नाम है नरसम्मा। नरसम्मा बहुत ही सिंपल सी वुमन है। ये कॉर्नर हाउस वाला मूर्ति ही kanthapura का प्रोटैगनिस्ट है। अचक्का बताती हैं कि Murthy is loved and respected by the people of the village. Murthy उसके मीन्स अचक्का के ग्रैंडसन सीमू की एज का ही है। Besides the Brahmin quarter, village में Pariah quarter, potters quarter, weavers quarter और शूद्रा क्वार्टर हैं। पेरिया क्वार्टर में तिमैया का घर मेन है। सेकंड इंपॉर्टेंट है पोक मार्क्ड सिद्धा। सिद्धा कभी विलेज में रिचेस्ट था, बट वाइफ के बीमार होने के बाद सारा पैसा उसके ट्रीटमेंट पर खर्च हो गया। नेक्स्ट है potters quarter. It is the smallest one. Only पांच ही हाउसेस हैं, लिंगैया, रमैया, सुबैया, चंद्रैया। इन चारों के घर तो बड़े हैं, लेकिन ओल्ड कमलम्मा का घर टूटा हुआ है और सबसे छोटा भी। पहले पॉटर्स स्ट्रीट सबसे रिचेस्ट हुआ करती थी, लेकिन अब मॉडर्न मैंगलोर टाइल्स के आने के बाद कंडीशंस एकदम उलट हो गई हैं। पॉटर्स स्ट्रीट से निकलते ही the first house you see is that of Patel Range Gowda, one of the richest but certainly most loved elders. Patel Range Gowda Shudra community से है। पटेल एक ब्रिटिश गवर्नमेंट की जॉब का नाम है। जिसे भी पटेल अपॉइंट किया जाता वो उस पर्टिकुलर जगह से टैक्स कलेक्ट करने का काम करता था। इसके बाद नरेटर विलेज के टेम्पल्स के बारे में बताती हैं। One is devoted to the worship of Kenchamma, इसी नाम पर एक हिल भी है। And the other is dedicated to goddess of Kanthapureshwari, the deity of the village. Goddess Kenchamma के बारे में कहा जाता है कि काफ़ी टाइम पहले इन्होंने एक डीमन को मारा था जो विलेजर्स से फूड और यंग विमेन की डिमांड करता था। इसी डीमन को मारने के बाद इसका ब्लड धरती में रम गया, जिस वजह से केंचम्मा हिल रेड हो गई। यहीं पर रिवर हिमावती भी सिचुएटेड है। विलेजर्स का मानना है कि गॉडेस केंचम्मा उन्हें famine, disease, death and despair से प्रोटेक्ट करती है। Second temple Kanthapureshwari was constructed only three years ago and soon became the centre of the village life. एक दिन मूर्ति को हाफ संक शिवलिंग डिगिंग करते हुए मिलता है तो सब विलेजर्स ये जानकर बहुत खुश होते हैं और शिवलिंग को एक टेम्पल में कॉन्सेक्रेट करते हैं। इसी के साथ डिसाइड होता है कि वो शंकर जयंती भी इसी दिन सेलिब्रेट करेंगे। शंकर जयंती के बाद मूर्ति सजेस्ट करता है that they should have Harikatha. Murthy ये भी कहता है कि वो एक हरिकथा सुनाने वाले को जानता भी है। सब लोग मूर्ति को बहुत मानते थे तो बिना किसी ऑब्जेक्शन सब उसकी सजेशन को एक्सेप्ट करते हैं। हरिकथा के लिए मूर्ति घर घर जाकर पैसे इकट्ठे करता है, इवन पेरिया क्वार्टर में भी जाकर पैसे कलेक्ट करता है। अब गौर करने वाली बात यह है कि ये मूर्ति इतना एक्साइटेड क्यों है।
तो बात कुछ इस तरह है कि मूर्ति जब शहर गया था कॉलेज की पढ़ाई के लिए तो उसने महात्मा गांधी की स्पीच सुनी। इसके अलावा स्वराज और स्वदेशी अपनाओ जैसे मूवमेंट्स के बारे में उसे पता लगा। मूर्ति गांधी जी के थॉट्स, फ्रीडम के लिए स्ट्रगल और उनको मिल रहे ह्यूज पब्लिक सपोर्ट से बहुत इम्प्रेस होता है। उसे लगा कि वो कॉलेज में पढ़ाई करके जॉब करेगा तो ब्रिटिश गवर्नमेंट को ही अपना कंट्रीब्यूशन देगा, इससे बेहतर तो ये होगा कि वो अपने देश के लिए कुछ करे। इसी दौरान वो जया रामाचार से भी मिलता है। वो ठान लेता है कि वो भी अपने विलेज के लोगों को देश में फ्रीडम के लिए चल रहे मूवमेंट और गांधी जी के थॉट्स के बारे में इंट्रोड्यूस करवाएगा, ताकि उसके विलेज के लोग मीन्स kanthapura के लोग भी आज़ादी के लिए हो रहे स्ट्रगल में कुछ कंट्रीब्यूट कर सके। तो ये थी मूर्ति की बात। मूर्ति के अलावा kanthapura के दो और लड़के सीमू और वासुदेव भी गांधी जी के फॉलोअर्स थे। वासुदेव पहले से ही था, मगर सीमू मूर्ति के कहने पर बना था। खैर, हरिकथा शुरू हो गई थी, वहीं वेद पुराणों की बातें, विलेजर्स भी खुद बहुत मगन थे ये सब सुनकर। लेकिन एक दिन अचानक से जया रामाचार्य ने हरिकथा सुनाने के बीच में ही ब्रिटिशर्स की बात करना शुरू की और कहा, There was born in a family in Gujarat a son such as the world has never beheld. As soon as he came forth, the four wide walls began to shine like the kingdom of the sun, and hardly was he in the cradle than he began to lisp the language of wisdom. इसके बाद जयरामाचार्य गांधी जी को भगवान श्री कृष्ण से कंपेयर करता है। वो कहता है कि जिस तरह श्री कृष्ण ने कंस से भारत माता को बचाया था, ठीक उसी तरह मोहनदास करमचंद गांधी भी हम लोगों को ब्रिटिशर्स की गुलामी से फ्री करवाने के लिए ही इस धरती पर आए हैं। In other words, the katha was political propaganda in disguise. The news of it soon reached the government and Jayaramachar was arrested. Murthy कुछ दिन काफ़ी उदास रहा। Then he and other young men of the village threw away their foreign clothes and became Gandhi men. इसके कुछ ही दिन बाद kanthapura में एंट्री होती है पुलिसमैन बड़े खान की। Bade Khan is the symbol of government authority in kanthapura. Harikatha वाले इंसिडेंट की वजह से ही kanthapura में बड़े खान की पोस्टिंग हुई थी। लेकिन बड़े खान को kanthapura में आते ही अकोमोडेशन की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। पूरे विलेज में ऐसा कोई भी नहीं था जो बड़े खान को रहने के लिए जगह दे। लास्ट में बड़े खान पटेल रंगे गौड़ा के घर जाता है। वो कहता है रंगे गौड़ा भी एक गवर्नमेंट सर्वेंट है, इसीलिए ये रंगे गौड़ा की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो उसे kanthapura में रहने के लिए जगह दे या फिर दिलवाए। बट रंगे गौड़ा जगह देना दिलाना तो दूर, उसको बैठने को भी नहीं कहता। वो बड़े खान को kanthapura से वापस जाने को कहता है। विलेजर्स खुश हो गए कि उन्होंने बड़े खान को रहने को जगह नहीं दी, इसीलिए वो वापस चला गया। बट वो लोग ये नहीं जानते थे कि स्केफिंगटन कॉफ़ी एस्टेट kanthapura के एकदम जो पास ही है वहाँ उसे रहने को जगह मिल गई है। स्केफिंगटन कॉफ़ी एस्टेट क्या है इसके बारे में हम कुछ ही देर में बात करेंगे। नेक्स्ट अचक्का बताती हैं भट्टा द फर्स्ट ब्राह्मण के बारे में। Bhatta the government agent is rich and is much respected in the village. But पहले वो काफ़ी गरीब हुआ करता था। शुरुआती हालात तो एकदम फटे हाल था कि kanthapura में कभी भी कहीं भी कोई फेस्टिवल या फिर कोई शादी वो सबसे पहले पहुंचता था।
एंड सेरेमनीज करवाने के लिए एकदम कम फीस चार्ज करता था। इवन फ्यूनरल डिनर में भी वो सबसे पहले पहुंच जाता था। इसीलिए अचक्का ने उसका नाम रखा भट्टा द फर्स्ट ब्राह्मण। इतने ख़राब हालात होने के बाद भी वो एक एक पैसा बचाता था। भले ही घर में पत्नी और बच्चे कितनी ही मुश्किल में हों, उसने तो बस पैसा बचाना होता था। इसी तरह बचत करते हुए उसने थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ जोड़ लिए थे और मनी लेंडिंग का काम स्टार्ट किया, जिसकी जितनी बड़ी ज़रूरत उतना ज़्यादा इंटरेस्ट भट्टा चार्ज करता था। लेकिन बोलने का बहुत ही बढ़िया तरीका था उसे, तो एक्सप्लॉइट होने वाले को पता ही नहीं लगता कि उसका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। By the time the story opens he is the owner of nearly half of the village. Village में किसी को भी शहर में कोई काम होता तो भट्टा ज़रूर हेल्प करता, ऑफ कोर्स कुछ चार्जेस के साथ। साथ ही किसी को भी लीगल हेल्प चाहिए होती तो वो थोड़े कमीशन के साथ लॉयर सिनप्पा से काम करवाता। अब तो भट्टा इतना एक्सपीरियंस्ड हो गया है कि कुछ लीगल काम तो वो खुद ही कर लिया करता है। Such is Bhatta's position at the time Jayaramachar is arrested. Bhatta को बस पैसे कमाने से मतलब है। उसको डर था कि कहीं ब्रिटिशर्स चले गए और गांधी मूवमेंट जीत गया तो कास्ट सिस्टम कहीं ख़त्म ना हो जाए, और अगर ऐसा हो गया तो उसकी कोई वैल्यू ही नहीं रह जाएगी। खैर, हरिकथा वाले इंसिडेंट के बाद मूर्ति ने गांधी जी को फॉलो करना नहीं छोड़ा, पेरिया क्वार्टर में आना जाना बंद नहीं किया। तो भट्टा शहर जाकर स्वामी जी को, जो वहाँ की ब्राह्मण कम्युनिटी के हेड हैं, को इस बारे में सब बताता है। स्वामी जी भी ब्रिटिशर्स के फेवर में थे क्योंकि बारह एकड़ ज़मीन जो उन्हें गिफ्ट में मिली थी ब्रिटिशर्स से। मूर्ति की हरकतों से स्वामी जी को गुस्सा आना लाजमी था। तो स्वामी जी भट्टा के थ्रू मूर्ति की मदर नरसम्मा के पास मैसेज भिजवाते हैं कि मूर्ति से कहो कि गांधी को फॉलो करना और पेरिया के साथ मेल जोल करना बंद करे, नहीं तो उसके साथ साथ उसकी आने वाली सभी पीढ़ियों को एक्सकम्युनिकेट कर दिया जाएगा। अब मूर्ति की मदर नरसम्मा ठहरी भोली सी पुराने ख्यालों वाली वुमन। उन्हें नहीं पता था कि मूर्ति क्या कर रहा है, किसको किससे फ्रीडम दिलवाना चाहता है। नरसम्मा तो ऑलरेडी मूर्ति के कॉलेज क्विट करने की वजह से ही बहुत परेशान रहती थी। अब भट्टा ने आकर चार बातें और सुना दी, इससे भी बुरा एक्सकम्युनिकेट करने की धमकी। अब तो नरसम्मा का दिल ही बैठ गया था। लेकिन मूर्ति तो विलेज में था ही नहीं, वो तो शहर गया हुआ था। वापस आया तो कॉटन एंड स्पिनिंग व्हील लाया ताकि और ज़्यादा पब्लिसिटी हो। ये सब सामान वो रंगम्मा के घर ले जाता है क्योंकि रंगम्मा और साथ ही रत्ना भी उसके कांग्रेस मूवमेंट में पूरा साथ दे रही थी। अचक्का ने शुरू में ही बता दिया था कि रंगम्मा और उसकी नीस दोनों ही पढ़ी लिखी समझदार हैं। नॉवल में मूर्ति और रत्ना के म्यूचुअल अट्रैक्शन के कई रेफरेंसेस दिए हैं। Perhaps they loved each other, though they do not express their love in the course of the novel.
मूर्ति विलेज के बाकी एजुकेटेड बॉयज़ के साथ मिलकर पूरे विलेज में फ्री में चरखा और कॉटन डिस्ट्रीब्यूट करता है और साथ ही इसके फ़ायदे भी बताता है। भट्टा के अलावा सभी विलेजर्स मूर्ति से अग्री करते हैं और चरखा रख लेते हैं। मूर्ति तो ये काम करने में लगा हुआ था, दूसरी तरफ उसकी मदर यानी कि नरसम्मा की हालत ख़राब होती जा रही थी। उसकी बेटियों की शादी हो चुकी थी, अब उसका लुक आफ्टर करने को और कोई नहीं था। एक तो कॉलेज की पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी, इससे भी बुरा मूर्ति ने आए हुए सभी मैरिज प्रपोजल्स को रिजेक्ट कर दिया था और नरसम्मा को उसने क्लियरली कह दिया था कि वो शादी नहीं करेगा। नरसम्मा को तो ये सोच सोच कर गुस्सा आ रहा था कि उसके बेटे का पेरियास के साथ भी अब उठना बैठना है। फाइनली मूर्ति घर आता है। जैसे ही मूर्ति अपनी मदर के पाँव छूने को झुकता है, नरसम्मा उसको अपने से दूर धक्का देती हैं and said go away and stand on the steps like a pariah. Murthy पूछता है ऐसा क्यों? इस पर नरसम्मा कहती हैं ज़्यादा नौटंकी करने की ज़रूरत नहीं है, I don't even want your shadow to fall on me. Murthy फिर पूछता है कि हुआ क्या है, तो नरसम्मा कहती है कि don't show your face to me again, not until you have been purified by the Swami. और अगर स्वामी जी के कहने के अकॉर्डिंग पेरियास के यहाँ आना जाना बंद नहीं किया तो एक्सकम्युनिकेट कर दिए जाओगे। मूर्ति भी जवाब देता है कि चाहे कुछ भी हो जाए वो पेरियास के साथ मिलना या उनके क्वार्टर में जाना बंद नहीं करेगा, क्योंकि गांधी जी कहते हैं कि भगवान ने सबको इक्वल बनाया है, तो ये अपर कास्ट लोअर कास्ट करने वाले हम लोग कौन होते हैं। ऐसा कहकर मूर्ति घर से चला जाता है, पर नरसम्मा दुखी होती है कि उसे मूर्ति को इस तरह डांटना नहीं चाहिए था। वो मूर्ति की पसंद का खाना बनाती हैं, लेकिन मूर्ति घर नहीं आता। Murthy visited the Pariah quarter more and more. When Bhatta saw that his threats were of no avail, he went to the city. वो दो दिन में वापस आता है और आकर नरसम्मा को बताता है कि Swami had excommunicated Murthy, his whole family and all the generations to come. उसी रात नरसम्मा की डेथ हो जाती है। भट्टा फ्यूनरल राइट्स परफॉर्म करने से मना कर देता है, इसीलिए मूर्ति किसी अननोन डेस्टिनेशन पर लास्ट राइट्स पूरे करता है। इसके बाद मूर्ति रंगम्मा के घर ही रहने लगता है, क्योंकि मूर्ति पेरियास के साथ मिलता था तो उसे किचन में जाने की परमिशन नहीं थी, बस रहने को जगह ही मिली उसे। पेरिया क्वार्टर में जाकर मूर्ति और उसके दोस्त पेरियास को पढ़ाते हैं ताकि वो अपनी राइट्स को समझें। पेरियास को एजुकेट करने के साथ ही मूर्ति डिसाइड करता है कि अब वो स्केफिंगटन कॉफ़ी एस्टेट जाएगा वहाँ के पेरियास को एजुकेट बनाने। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है स्केफिंगटन कॉफ़ी एस्टेट की तरफ। The Skeffington coffee estate British supremacy, colonialism and enslavement of the people of India को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि ऑनर भी ब्रिटिश ही है। तो इस कॉफ़ी एस्टेट के एक तरफ तो बाबर माउंट है एंड दूसरी तरफ केंचम्मा हिल। किसी को भी नहीं पता कि ये कितना लार्ज है और इसे कब बनाया गया, बट फिर भी एक वाइड गेस के अकॉर्डिंग अराउंड टेन थाउजेंड एकरेज वाइड है।
कहा जाता है कि हंटर साहिब ने अपने हंटर एंड अपने हाथ से यहाँ के फर्स्ट फ्रूट को उगाया था। इसके बाद ये प्लांटेशन बढ़कर इतना बड़ा हो गया कि अब विलेज के अराउंड सभी हिल्स को टच करता है। हंटर साहिब के लोग दूर दूर के विलेजेस से पुलिस को काम के बदले बढ़िया पैसा देने का लालच देकर यहाँ लाते हैं और उनका एक्सप्लॉयटेशन करते हैं। बहुत ही कम लेबर इन्हें दी जाती है। यहाँ ज़्यादा पैसा कमाने के लालच में ये कुलीज आते हैं और यहाँ के कैदी बन जाते हैं। हंटर साहिब की डेथ के बाद उसका नेफ्यू कॉफ़ी एस्टेट का नया साहिब बनता है। वो सबके लिए ज़्यादा क्रूअल एंड हार्श तो नहीं था, बट वुमेन को असॉल्ट करता था। रेजिस्ट करने पर फैमिली के मेल्स को डायरेक्ट शूट कर देता था। We have already noted that Bade Khan was staying at the estate and his arrival had further strengthened and encouraged the Sahib. Estate के वर्कर्स में मेजॉरिटी पेरियास की है। Among them there were two young Brahmin clerks, Gangadhar and Vasudev of progressive and enlightened views. ये दोनों ही पेरियास को kanthapura के गांधी भजन में लेकर जाते थे। इन्हीं दोनों ने मूर्ति को भी कॉफ़ी एस्टेट में आने के लिए रिक्वेस्ट किया था। इन सब के पीछे वासुदेव और गंगाधर का मोटिव यही था कि एस्टेट के कुलीस अपने राइट्स को लेकर अवेयर हों। At last Murthy does come up. सभी कुलीस गेट पर ही उसका वेट कर रहे थे, लेकिन बड़े खान वहां आ जाता है और मूर्ति को एस्टेट से बाहर निकलने को कहता है। I am a free man police sahib, answered Murthy. बड़े खान को तो kanthapura के लोगों से वैसे भी चिढ़ थी, रीज़न हम जानते हैं। वो मूर्ति को कहता है कि फ्री मैन होगा तो अपने घर में, but this is Skeffington coffee estate. अगर अपनी टांगें नहीं तुड़वाना चाहता तो निकल यहाँ से। इतने में गंगाधर और वासुदेव वहाँ आ जाते हैं। धीरे धीरे लड़ाई शुरू होती है और कुछ ही देर में एस्टेट के कुलीज स्पेशली विमेन बड़े खान पर टूट पड़ते हैं। ये तो मूर्ति ने उन्हें रोक दिया, नहीं तो बड़े खान को तो पुराना कर देना था इन लोगों ने। मगर मूर्ति ठहरा गांधीवादी, वो यहाँ हुए वायलेंस से काफ़ी दुखी हो जाता है। वायलेंस की ही रात रचन्ना एंड उसकी वाइफ रची को एस्टेट से निकाल दिया जाता है क्योंकि बड़े खान के साथ ज़्यादा मारपीट इन दोनों ने ही करी थी। ये दोनों kanthapura जाते हैं और पटेल रंगे गौड़ा इनके रहने का इंतज़ाम करवा देता है। मूर्ति बहुत दुखी हुआ था एस्टेट में हुए वायलेंस से। उसे मन ही मन ये ख्याल तंग कर रहा था कि वो ये सब रोक सकता था। कहने को तो वो महात्मा का फॉलोअर है, लेकिन इतनी छोटी सिचुएशन को वो पीसफुली हैंडल नहीं कर पाया। इसीलिए वो डिसाइड करता है तीन दिन फास्ट रखने का, और इस दौरान वो सिर्फ नमक पानी ही पिएगा और वो भी दिन में एक बार। रत्ना उसको समझाने आती है लेकिन वो नहीं मानता। रत्ना के जाने के बाद वो सोचता है कि उसके थॉट्स कितने करप्ट हो गए थे जो उसने रत्ना को अपनी सिस्टर नहीं माना। जैसे जैसे दिन बीत रहे थे मूर्ति की हालत ख़राब हो रही थी, मगर वो फास्ट तोड़ने को मान ही नहीं रहा था। बाकी विलेजर्स भी उसकी हेल्थ के लिए प्रेयर्स करने आते हैं और उसके पास ही बैठकर गांधी जी के भजन गाने लगते हैं। बड़े खान भट्टा के साथ ये सब भजन कीर्तन रोकने के लिए आता है तो पटेल रंगे गौड़ा उन्हें वहाँ से भगा देता है। फाइनली मूर्ति का तीन दिन का फास्ट ख़त्म होता है। अगली सुबह मूर्ति पटेल रंगे गौड़ा से बात करने आता है kanthapura में कांग्रेस कमेटी बनाने के लिए। रंगे गौड़ा भी इस बात पर अग्री हो जाता है।
मूर्ति कहता है kanthapura की कांग्रेस कमेटी डिस्ट्रिक्ट लेवल की कांग्रेस कमेटी से जुड़ेगी, डिस्ट्रिक्ट की कांग्रेस कमेटी तो ऑलरेडी नेशनल कांग्रेस कमेटी से जुड़ी हुई है। इस तरह वो एक्चुअल में नेशनल फ्रीडम मूवमेंट का पार्ट बन जाएंगे। रंगे गौड़ा को लगता है कि इस तरह से तो वो सीधे सीधे ब्रिटिशर्स के निशाने पर आ जाएंगे। तो मूर्ति जवाब देता है कि कमेटी बनाने भर से नहीं आएंगे, जब कमेटी अपने काम करेगी ना तब उन लोगों को प्रॉब्लम ज़रूर होगी। मूर्ति kanthapura कांग्रेस कमेटी एस्टैब्लिश करने के लिए सभी विलेजर्स को इनवाइट करने जाता है। रचन्ना के घर मूर्ति जाता है तो रचन्ना घर नहीं मिलता। उसकी वाइफ रची इंसिस्ट करती है मूर्ति को पानी पीने के लिए। मूर्ति वैसे तो भेदभाव नहीं मानता था, लेकिन एक पेरिया के घर का पानी पीने में उसे काफ़ी दिक्कत हो रही थी। वो मुश्किल से एक ही सिप पानी पीता है। इतने में ही उसे पेरिया क्वार्टर की दूसरी विमेन घेर लेती हैं और उससे पूछती हैं फ्रीडम मूवमेंट के बारे में। तो मूर्ति उन्हें बताता है ये सिंपल एंड इग्नोरेंट विमेन थी, सो चाहकर भी मूर्ति की बातें समझ नहीं पाती। इसीलिए वो मूर्ति को कहती हैं कि मूर्ति ये सब बातें उनके हस्बैंड्स को बता दे, फिर वो जैसे बोलेंगे वो वैसे अपना कंट्रीब्यूशन करेंगी। मूर्ति जल्दी ही वहाँ से निकलकर घर जाकर नहाता है और गंगा जल पीता है। Thus, we see that the caste system is too firmly entrenched in Indian society and even enlightened men like Murthy are victims of it. Even they have not the courage to break the chains of caste and creed. अगले दिन सभी विलेजर्स कांग्रेस कमेटी के लिए हो रही मीटिंग में आते हैं। मूर्ति को kanthapura कांग्रेस कमेटी का प्रेसिडेंट बनाया जाता है। Range Gowda was elected as a protector. Women representation के लिए रंगम्मा, पेरियास के लिए रचन्ना, कॉफ़ी एस्टेट के लिए वासुदेव को अपॉइंट किया जाता है। Total 21 members kanthapura Congress committee में शामिल होते हैं। जल्द ही इसकी खबर बड़े खान और भट्टा को मिल जाती है। भट्टा बहुत सोचता है कि किस तरह से वो इस मूवमेंट को वीक बना सकता है। वो प्लान करता है वेंकम्मा को अपनी साइड करने का, क्योंकि वेंकम्मा बहुत बोलती है और वो ब्राह्मण भी है। इस तरह वो कास्ट को, इस मूवमेंट को वीक बनाने के लिए यूज़ करने का डिसाइड करता है। लेकिन वेंकम्मा को भी डायरेक्ट नहीं कहता है, वो वेंकम्मा को लालच देता है अपने जानकार एडवोकेट सिनप्पा से वेंकम्मा की डॉटर रंगा की शादी करवाने का, वो भी बिना डाउरी के। इसके अलावा भी शादी में होने वाले सभी एक्सपेंसेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी भट्टा खुद पर लेता है। इस तरह भट्टा अपनी गुडविल से ब्राह्मण्स को अपनी तरफ करना चाहता था, क्योंकि वेंकम्मा की हेल्प करिए तो वेंकम्मा तो सबको जाकर बताएगी। अब बात करें सिनप्पा की, तो उसकी वाइफ की तो कुछ ही दिन पहले डेथ हुई थी। सिनप्पा के तीन बच्चे भी थे और उसकी एज कुछ ज़्यादा ही थी, पर पैसा बहुत था सिनप्पा के पास, तो वेंकम्मा को अपनी बेटी की शादी उससे करवाने में कोई प्रॉब्लम नहीं थी। वेंकम्मा अपनी बेटी की शादी में सभी को इनवाइट करती है। ऑब्वियसली सभी ब्राह्मण्स को ही इनविटेशन जाता है। अब होता ये है कि विलेज में एक तरफ तो वेंकम्मा की बेटी की शादी हो रही थी, एंड उसी मौके पर मूर्ति को अरेस्ट करने बड़े खान कुछ और सिपाहियों के साथ रंगम्मा के घर आता है। पुलिस को देखकर सभी पेरियाज भी आ जाते हैं और भारत माता की जय, महात्मा गांधी की जय के नारे लगाने लगते हैं।
पुलिस से भी कहासुनी शुरू हो गई थी। ऐसे में मूर्ति उन सबको ये कहकर शांत करता है कि महात्मा गांधी भी देश के लिए कई बार जेल गए हैं। ऐसा कहकर मूर्ति बड़े खान के साथ चला जाता है। इतना सब कुछ हुआ लेकिन कोई भी ब्राह्मण वहाँ नहीं था, क्योंकि वो सब तो वेंकम्मा की बेटी की शादी में गए हुए थे। मूर्ति के अरेस्ट होने के बाद विलेजर्स बहुत दुखी हुए थे। उन्होंने एक दिन का फास्ट भी रखा और मूर्ति के जल्दी रिहा होने के लिए प्रेयर्स भी वो सब डेली करते थे। रंगम्मा विलेजर्स को रोज़ न्यूज़पेपर से पढ़कर आसपास हो रहे इंसिडेंट्स के बारे में बताती। एक दिन उन्हें न्यूज़पेपर से ही पता चलता है कि मूर्ति को तीन महीने के लिए जेल हो गई है। इसी के साथ अब रंगे गौड़ा को भी ब्रिटिश गवर्नमेंट ने पटेल की जॉब से निकाल दिया था। रंगम्मा बाकी विलेजर्स को एनकरेज करती है। वो कहती है कि मूर्ति जिस कॉज के लिए अरेस्ट हुआ है, क्या उसके जाने के बाद हमें बस दुखी होकर हाथ पर हाथ रखे बैठ जाना चाहिए? नहीं, वो उन्हें ऐसा नहीं करने देगी। और रही बात नए पटेल की, तो अब ब्रिटिश गवर्नमेंट को टैक्स नहीं दिया जाएगा। उनके लिए पटेल रंगे गौड़ा ही रहेंगे। इस लिहाज से वो अब भी टैक्स रंगे गौड़ा को ही देंगे। रंगम्मा kanthapura की विमेन के साथ मिलकर the women's volunteer corps establish करती है और विमेन को रानी लक्ष्मीबाई, कमला देवी, सरोजनी नायडू, एनी बेसेंट जैसी विमेन के बारे में बताती है और उन्हीं से इंस्पिरेशन लेने को कहती है। Simu and Vasudev wanted to organize a similar volunteer corps for men, but the boys refused to come forward. मूर्ति के रिलीज़ होने का दिन आ गया था। सभी विलेजर्स मूर्ति को बहुत अच्छे से welcome करने की तैयारी करते हैं। भट्टा और वेंकम्मा ऐसा करने से बाकी सबको काफ़ी रोकने का ट्राई करते हैं। अब सभी लोग भट्टा की असलियत जान चुके थे कि भट्टा ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए काम करता है और जिस स्वामी का नाम लेकर वो ब्राह्मण्स को एक्सकम्युनिकेट करवाने की धमकी देता है, वो स्वामी भी ब्रिटिश गवर्नमेंट का ही सपोर्टर है। भट्टा भी जान जाता है कि अब उसकी बात की ज़रा भी परवाह नहीं रही किसी को, हो सकता है कल को उस पर भी अटैक हो जाए। ऐसा सोचकर वो kanthapura से निकल जाता है। खैर, सुबह से शाम हो गई लेकिन मूर्ति नहीं आया। सीमू आकर बताता है कि बड़े खान भी नहीं चाहता था कि मूर्ति का welcome इस तरह से हो, इसीलिए वो मूर्ति को दूसरे रास्ते से लाए हैं। अब मूर्ति रंगम्मा के घर पर है। सब लोग रंगम्मा के घर की तरफ जाते हैं। मूर्ति उन्हें वहीं मिलता है। मूर्ति सबको बोलता है कि अब उनसे ब्रिटिश गवर्नमेंट को प्रॉब्लम होने लगी है, इसीलिए उन्हें अपना मूवमेंट और भी तेज़ करना होगा। इस बार स्केफिंगटन कॉफ़ी एस्टेट से भी कुलीस को साथ में लेने का प्लान था, लेकिन कुलीस को साथ में लेना काफ़ी मुश्किल था। वो इसलिए कि इन्हें अल्कोहल की लत भी लगवा रखी थी हंटर साहिब ने, ताकि सारा दिन काम करें और शाम को नशा करें, जिससे उन्हें उन पर होने वाले एक्सप्लॉयटेशन को रोकने या उस पर सवाल करने का मौका ही नहीं मिले। इसलिए मूर्ति डिसाइड करता है कि वो सब बुरैना टॉडी बूथ के ही ठीक सामने सत्याग्रह करेंगे और पुलिस को नशा करने से रोकेंगे। वहीं टैक्स नहीं देने की वजह से विलेज में अनाउंसमेंट होती है कि अगर kanthapura के लोगों ने न्यूली अपॉइंटेड पटेल को टैक्स सबमिट नहीं करवाया तो उनकी ज़मीनें ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने अंडर कर लेगी और इसके बाद भी अगर वो लोग नहीं माने तो उन्हें घर से बेघर कर दिया जाएगा।
सब लोग काफ़ी घबरा जाते हैं ये वार्निंग सुनकर। रंगम्मा और मूर्ति उन्हें इस वक्त देश के बारे में सोचने का कहते हैं। वो विलेजर्स को समझाते हैं कि इस वक्त उन्हें बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहना होगा, नहीं तो वो फिरंगियों से फिर हार जाएंगे। डरने के बजाय उन्हें अब खुश होना चाहिए क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट को अब उनके फ्रीडम मूवमेंट से तकलीफ़ हो रही है, इसीलिए वो उन्हें तोड़ने की हर पॉसिबल कोशिश कर रहे हैं। पर अब वो पीछे नहीं हटेंगे। ज़मीनें लेते हैं तो ले, घर से निकालना चाहते हैं तो निकाल दें, लेकिन वो भारत माता का साथ अब किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ेंगे, वो भी तब जब आसपास के विलेजेस भी उनका साथ देने के लिए आगे आ रहे हैं। सभी मूर्ति की बात मान जाते हैं और भारत माता की जय, गांधी जी की जय के नारे लगाने लगते हैं। नेक्स्ट इवनिंग मूर्ति, रंगम्मा, रंगेगौड़ा, रत्ना, सीमू, वासुदेव, रचन्ना के साथ साथ बाकी सब गांव वाले भी बोराना टॉडी बूथ की तरफ कूच करते हैं। बड़े खान अपने सिपाहियों के साथ उनका पीछा करता है। बोराना टॉडी बूथ पहुंचने के बाद वो लोग पुलिस को ड्रिंक करने से रोकते हैं। उनको समझाते हैं कि घर में बीवी बच्चों के पास खाने पहनने को कुछ नहीं है और आप लोग नशे पर अपनी खून पसीने की कमाई लुटा रहे हो, ऐसा मत करो, अपनी फैमिली से अपने देश से धोखा मत कमाओ। रंगम्मा का ऐसा कहना हुआ और बड़े खान ने उन्हें चारों तरफ से घेरने का ऑर्डर दे दिया, मगर उन्होंने ठान लिया था कि अब हार नहीं माननी है, तो वो टॉडी बूथ के आगे ही लेट जाते हैं। इससे होता ये है कि ज़्यादातर पुलिस पीछे हट जाते हैं और वो ड्रिंक क्विट कर देते हैं। एक बार फिर बड़े खान की कोशिश नाकाम हो जाती है। कुछ दिनों तक ऐसा ही चलता रहता है और मूर्ति बाकी विलेजर्स के साथ मिलकर 26 टॉडी बूथ बंद करवा देता है। लेकिन अब घर और ज़मीन पर बात आ गई थी। kanthapura के लोग अब अपने खेत नहीं जा सकते थे। वहीं खुशी की बात ये भी थी कि स्केफिंगटन कॉफ़ी एस्टेट से डे बाय डे ज़्यादा कुलीज kanthapura आ रहे थे और उनका मूवमेंट स्ट्रॉन्ग होता जा रहा था। फाइनली डिसाइड होता है कि इस तरह से वो फिरंगी सरकार को अपने खेत और घर जब्त नहीं करने देंगे। kanthapura कांग्रेस कमेटी के सभी मेंबर्स बाकी विलेजर्स के साथ खेतों की तरफ जाते हैं क्योंकि उन ये खेत उन्हीं के ही थे। उन लोगों ने ही दिन रात मेहनत कर फसलें उगाई थीं और अब मालिक बनने कोई दूसरा आ गया है। वो खेतों की तरफ जाते हैं तो वहाँ बड़े खान और उसके साथी गन्स के साथ वहीं खड़े थे। सभी लोग भारत माता की जय, इंकलाब जिंदाबाद बोलते हुए आगे बढ़ते हैं। बड़े खान वार्न करता है कि अब अगर कोई आगे ज़रा सा भी बढ़ा तो फायरिंग स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन उसकी वार्निंग को कोई नहीं मानता। वो आगे बढ़ना जारी रखते हैं। बड़े खान भी फायरिंग का ऑर्डर देता है। जैसे ही फायरिंग स्टार्ट होती है कुछ को गोली लगती है। रचन्ना की तो डेथ भी हो जाती है। मूर्ति पटेल, रंगेगौड़ा, रंगम्मा, रत्ना समेत सत्रह लोगों को जेल हो जाती है। रचन्ना की वाइफ रची बाकी विमेन के साथ मिलकर अपने सभी घरों में आग लगा देते हैं और इस तरह बाकी बचे लोग काशीपुरा विलेज में रहने आ जाते हैं। काशीपुरा के लोग उनका अच्छे से वेलकम करते हैं, उन्हें रहने के लिए जगह भी देते हैं। One year and two months pass by and Thirty refugees from Kanthapura were comfortably settled in their new houses. Venkamma भी kanthapura छोड़कर किसी दूसरे विलेज में चली जाती हैं। रूटीन ऑलमोस्ट पहले जैसा हो गया था, लेकिन मन उन सबके अभी भी उदास थे अपने साथियों के लिए। रत्ना जेल से एक साल बाद रिलीज़ हुई, वो काशीपुरा आती है और ख़ुद पर हुए टॉर्चर के बारे में बताती है। She also told them that Mahatma had come to terms with the viceroy and the freedom struggle had been suspended. There was peace for the time being. पर उन सभी का क्या, क्या फ्रीडम स्ट्रगल सस्पेंड करने से उन सबकी लाइफ पहले जैसी हो जाएगी? क्या वो लोग जिनको वो खो चुके हैं वापस आ जाएंगे? As a result of the pact with the viceroy, Murthy के साथ साथ रंगम्मा, पटेल, रंगे गौड़ा, सीमू, वासुदेव और गंगाधर जेल से छूट जाते हैं। मूर्ति के अलावा बाकी सब काशीपुरा आ जाते हैं। मूर्ति सिटी में ही था जब उसने रत्ना को लेटर लिखकर बताया था कि अब वो नेहरू का फॉलोअर बन गया है। गांधी जी की रिस्पेक्ट वो अभी भी करता है, लेकिन नेहरू से अब वो ज़्यादा इंस्पायर्ड होता है। कुछ दिन बाद रत्ना बॉम्बे चली जाती है। It was only Patel Range Gowda who visited Kanthapura on his release. Range Gowda तो कहता है कि वो kanthapura के हालात देखने गया था। वो अचक्का को काशीपुरा आकर बताता है कि उनके घर उसी तरह उजड़े पड़े हैं, मगर खाली जगहों पर ब्रिटिशर्स आ गए हैं। kanthapura एकदम बदल चुका है। भट्टा और वेंकम्मा भी अब वहाँ से जा चुके हैं। पर अचक्का हमें बताती हैं कि Range Gowda went to the village to dig out his jewels which he had buried there. और इस तरह kanthapura novel ख़त्म होता है। ये थी kanthapura novel की डिटेल्ड समरी। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। पूरा का पूरा नॉवल हम अचक्का के नज़रिए से ही देख और समझ पाते हैं। नोट्स के लिए आप गूगल पर kanthapura इग्नू सर्च करिए, आपको ईज़िली मिल जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much for your time.